Welcome friends, आज हम लोग इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे INV और DNA के बीच में जो अगला T10 का मैच होने वाला है। इस वीडियो के अंदर दोनों ही टीमों के पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आपको देने वाला हूं दोस्तों, बैटिंग ऑर्डर के साथ कौन से प्लेयर किस ऑर्डर पे आपको बल्लेबाजी करते हुए दिखेंगे, किसे दोस्तों यहाँ पे DNA के प्लेयर्स यहाँ पे आज जो है नया team खेलेगा, पहला मैच खेलने वाला है। सारे प्लेयर्स का T10 record, T20 record में सारी चीज़ें आपको देने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर, जिसके मदद से आप इस मैच के अंदर ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग के शानदार team बना सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को एक बार अंत तक ज़रूर वॉच करना। अगर आप इस मैच के अंदर ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग के बढ़िया team बनाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपको काफ़ी हेल्प करेगा, तो एक बार अंत तक ज़रूर वॉच करना है दोस्तों आपको। दोस्तों उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पे नए जुड़े हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लेना। इस वीडियो के नीचे जो आपको सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा दोस्तों, इस पे क्लिक करके साथ ही साथ यहाँ पे जो बेल आइकन बना हुआ है इस पे क्लिक करने के बाद ऑल का ऑप्शन को ज़रूर सेलेक्ट कर लेना, ताकि आने वाले जो T10 matches हैं उसका वीडियो जैसे अपलोड होगा आपके पास सीधे नोटिफिकेशन जाएगा और सारे मैचेस का जानकारी आपको मिल पाएगा। दोस्तों अगर स्टेट्स पसंद आते हैं तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना, क्योंकि आपका एक लाइक से हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलता है, तो एक बार लाइक करके हमें सपोर्ट ज़रूर करें। और सबसे बड़ी बात है और सबसे ज़रूरी बात है कि आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। यहाँ पे आपको एक एरो का बटन दिख रहा होगा, जैसे दोस्तों आप यहाँ पे क्लिक करेंगे ऐसे ना, तो आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ ज्वाइन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लाइनअप के बाद यहीं पे आपको फाइनल team मिलता है, तो एक बार ज़रूर ज्वाइन कर लेना दोस्तों। इस वीडियो के नीचे आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स, जहाँ आप कमेंट करते हैं ना तो पहला कमेंट में मैंने आपको लिंक शेयर कर दिया है, तो दोनों ही जगह में आप किसी में भी क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो। तो I hope आपने ज्वाइन कर लिया होगा। तो चलिए दोस्तों अब स्टेट्स की ओर आगे बढ़ते हैं। देखो ये जो मैच है दोस्तों ये सेवन क्रिकेट ग्राउंड पे ये मुकाबला होगा। यहाँ पे सेवन क्रिकेट ग्राउंड पे ये बहुत बढ़िया पिच रहेगा दोस्तों यहाँ पे बल्लेबाजों के लिए। और अभी तक जिस प्रकार मैचेस हुए हैं, मैंने आपको कहा था कि 100 रन के आसपास स्कोर देखने को मिलेगा। कल के अगर INV के मैचेस देखोगे तो पहले मैच के अंदर दोस्तों यहाँ पे 100 रन के आसपास आंकड़ा देखने मिला, दूसरे मैच में भी लगभग 100 रन तक यहाँ पे पहुँचने देखते हुए देखने का स्कोर मिला है दोस्तों। तो थोड़ा सा ध्यान रखना, ये पिच कंडीशन है। मैं आपको बता दूँ कि 100 रन के आसपास स्कोर तो रहेंगे ही, साथ ही साथ विकेट्स भी गिरते हैं, यानी कि 5 से 8 विकेट लगभग गिर जाते हैं इस ग्राउंड पे। तो ये चीज़ थोड़ा ध्यान रखने वाली बात है। इंडियन मीडिया की बात करते हैं दोस्तों, पहले मैच के अंदर अगर आप देखोगे तो 100 रन का टारगेट इन्होंने पहले बल्लेबाजी करते हुए 10 ओवर के यहाँ पे मैच में इन्होंने 4 विकेट के नुकसान पर दिया था। लेकिन पीकेसी की जो team है दोस्तों 101 रन 6 विकेट के नुकसान पे इस रन को आसानी से चेस कर लिया। और वहीं अगर दूसरे मैच की बात करते हैं तो INV के team ने 98 का टारगेट दिया था, क्योंकि पीकेसी के team ने दोस्तों इस रन को वापस से चेस कर लिया। दो मैच यहाँ पे दोस्तों INV के team लगातार लॉस करते हुए आए हैं।
चलिए बैटिंग ऑर्डर की बात करते हैं। मेहर चीमा मैंने आपको बताया था पहले पहले दोस्तों वीडियो के अंदर विकेट के प्रेडिक्शन में राइट हैंड बल्लेबाजी के साथ साथ ये खिलाड़ी टॉप ऑर्डर पे बल्लेबाजी करेंगे और ओपन करा था। ये दोस्तों ओपन किए हैं पहले मैच के अंदर 16 रन, दूसरे मैच के अंदर 17 रन स्कोर करा है। टीम के ओपनर बन गेंदबाज बल्लेबाज दोस्तों, इनको जरूर से जरूर ट्राई करना है आपको। इकबाल हुसैन जो कि राइट हैंड बल्लेबाजी करेंगे, ओपन करते हैं पहले मैच के अंदर चौंतीस रन, तेरह रन खर्च किए थे, कोई विकेट नहीं मिला। दूसरे मैच के अंदर सात रन बनाए हैं। ये भी दोस्तों टीम के टॉप ऑर्डर पे बल्लेबाजी करेंगे, इनको भी ज़रूर से ज़रूर ट्राई करना है आपको। ये दोनों के दोनों ओपनर बल्लेबाज है और मेरे हिसाब से इन दोनों को ज़रूर आप ट्राई करना। कुणाल जोशी टीम के कैप्टन ने राइट हैंड बल्लेबाजी करेंगे, फर्स्ट राउंड पे खेलेंगे। पहले मैच के अंदर बारह रन कोई विकेट नहीं मिला, दूसरे मैच के अंदर दो रन, इसमें भी कोई विकेट नहीं मिला दोस्तों। ये भी टीम के टॉप ऑर्डर का बैट्समैन है और इनको ज़रूर से ज़रूर ट्राई करना है दोस्तों। अगर आप चाहें तो ग्रैंड लीग के अंदर कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए भी ले सकते हो। रीज़न मैं आपको बता देता हूँ, टीम के टॉप ऑर्डर पे खेलेंगे, इनका सिलेक्शन कम है, आप जाके चेक कर लो और इसका फ़ायदा उठा सकते हो क्योंकि बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों करेंगे दोस्तों। तो मेरे हिसाब से जीएल के लिए ट्रम्प खिलाड़ी आज साबित हो सकता है। इकबाल सिंह की बात करते हैं, फोर्थ राउंड पे खेलेंगे, पहले मैच के अंदर चार रन, दूसरे मैच के अंदर चौदह रन बनाया हुआ है, राइट हैंड बल्लेबाजी करने वाले हैं। गिल शमशर की बात करते हैं, राइट हैंड बल्लेबाजी करेंगे तो पहले मैच के अंदर तीन विकेट, दूसरे मैच के अंदर उन्नीस रन बना के एक विकेट निकाले हैं। तो ये भी खिलाड़ी दोस्तों दो ओवर तक गेंदबाजी करेंगे। टीम की मेन गेंदबाजी दोस्तों, और इनको जरूर ट्राई करना, जो गेंदबाजी कंफर्म आपको दो ओवर करते हुए नजर आएंगी। और अभी तक दो मैच के अंदर उन्होंने टोटल चार विकेट निकाल चुके हैं। बाकी शुमेर की बात करते हैं, पहले मैच के अंदर फ्लॉप, एक ओवर गेंदबाजी करा है, पंद्रह रन खर्च किए थे, कोई विकेट नहीं मिला है। डबल रन पहले मैच के अंदर अगर आप देखेंगे थर्ड राउंड पे खेलते हुए तेईस रन को विकेट नहीं मिला, बीस रन खर्च किए थे दो ओवर की गेंदबाजी में। फिर दस रन बना के एक विकेट निकाले, यहाँ पे दो ओवर की गेंदबाजी में दस रन खर्च किए थे। दोस्तों ये भी कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए बेस्ट है, जो बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों सबको पॉइंट्स देने वाले हैं, तो मेरे हिसाब से इनको भी ज़रूर ट्राई करना है आपको। बाकी अहमद घानी जो कि दोस्तों राइट यहाँ पे राइट आर्म फास्टर बॉलर है, पहले मैच के अंदर तीन विकेट निकाले हैं, दूसरे मैच के अंदर एक विकेट चटकाए हैं। पहले मैच के अंदर दो ओवर की गेंदबाजी में दोस्तों इन्होंने इक्कीस रन खर्च किए थे, दूसरे मैच के अंदर बत्तीस रन खर्च किए। थोड़ा महंगा ओवर ज़रूर रहा है, लेकिन दोस्तों विकेट इनको मिल रहा है और इनको ज़रूर ट्राई करना। किताब की बात करते हैं दोस्तों, पहले मैच के अंदर दो रन खर्च किए थे, कोई विकेट नहीं मिला। दूसरे मैच के अंदर तीन विकेट निकाले हैं, इक्कीस रन खर्च करते हुए, ये भी बहुत बढ़िया गेंदबाजी करते हैं दोस्तों। जमील ये राइट हैंड बल्लेबाजी करेंगे, लेकिन अभी तक इनको बैटिंग करने का मौका नहीं मिला है। वहीं अगर बात करेंगे अमनदीप के बारे में, सेकेंड राउंड पे खेलते हुए चार रन स्कोर करा है, एक ही मैच खेला है। और रंजीत सिंह पहले मैच के अंदर नहीं खेला था, दूसरे मैच के अंदर दोस्तों यहाँ पे पच्चीस रन स्कोर करा है ओपन करते हुए। तो कहीं ना कहीं ये भी बल्लेबाज बहुत बढ़िया है जो आपको बैटिंग सेक्शन में मिलेंगे, ओपन कर रहे हैं दोस्तों, तो इनको ज़रूर से ज़रूर आप भी ट्राई करना। मेरे हिसाब से ये भी इंपॉर्टेंट रहेंगे आज के मैच के अंदर। तो ये INV यहाँ का इसका रिकॉर्ड है दोस्तों, सेम आपको बैटिंग ऑर्डर इस मैच के अंदर भी देखने को मिलेगा। लेकिन डीएनए की बात करते हैं तो डीएनए के टीम की तरफ से आपको यहाँ पे अहमद नवीद खेलते नजर आएंगे, जो कि ई सी एन टी टेन दो हज़ार बीस इन्होंने दो मैचेस खेला था, छियासठ रन स्कोर कराया तैंतीस का एवरेज से। बाकी यहाँ पे अगर आप देखेंगे दोस्तों, यहाँ पे टी टेन दो हज़ार बीस और इक्कीस का रिकॉर्ड देखोगे तो पंद्रह मैचेस खेले, एक सौ अस्सी रन बना के सोलह सोलह का एवरेज उन्होंने एक सौ अस्सी रन स्कोर करा है। तो यहाँ पे अहमद नवीद जो है ना, मैं आपको बता दूं इनको काफ़ी लोग ड्रॉप कर रहे हैं और रीज़न मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे जो अहमद चीमा जो है ना, मेहर चीमा जो कि ओपन करा था राइट हैंड बल्लेबाजी कर, करते हुए और इस वजह से इनका सिलेक्शन बहुत ज़्यादा है। लेकिन मैं साथ ही साथ एक बात बता दूं कि यहाँ पे अहमद नवीद जो है ना दोस्तों, बहुत एक्सपीरियंस इनके पास भी और इनको ज़रूर ट्राई करना अपने team के अंदर, जो team का टॉप ऑर्डर पर बल्लेबाजी करते हुए दिखेंगे। बाकी दोस्तों इनके बारे में अगर आप देखेंगे तो लेफ्ट हैंड बल्लेबाजी करने वाले हैं, पाँच मैच के अंदर 92 रन तेईस का एवरेज से। टी टेन दो हज़ार बीस इक्कीस का रिकॉर्ड देखोगे चौबीस मैच के अंदर पाँच सौ चौवन रन बनाए हैं, तो ये भी खिलाड़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। ये दोनों के दोनों विकेट कीपर जो है ना, अगर दोनों खेलते हैं तो आप ग्रैंड लीग के लिए दोनों को यूज़ करना बहुत सुपर प्लेयर रहने वाले हैं दोस्तों। बैटिंग में देखेंगे तो सदीक मोहम्मद खेलते नजर आएंगे। ई सी एस टी टेन दो हज़ार बीस में छः मैच खेला है जो कि अट्ठारह रन स्कोर करा है, पाँच विकेट निकाले हैं। टी टेन दो हज़ार बीस इक्कीस का रिकॉर्ड देखोगे तो अट्ठाईस मैच के अंदर तीन सौ तिरासी रन पाँच विकेट निकाले हैं। तो ये भी खिलाड़ी जो बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों से पॉइंट्स देंगे, इनको भी ज़रूर ट्राई करना अपने team के अंदर। हमारे की बात करेंगे, राइट हैंड बल्लेबाजी करेंगे, नौ मैच खेला है टी टेन दो हज़ार इक्कीस में, जहाँ पे नब्बे रन स्कोर करा है, दो विकेट निकाले हैं। और अजमाल सिंहवाल की बात करते हैं दोस्तों, ई सी एन टी टेन दो हज़ार बीस छः मैच के अंदर इन्होंने दो सौ चार रन बनाए हुए हैं। और टी टेन दो हज़ार बीस इक्कीस का रिकॉर्ड अगर आप देखेंगे तो फोर्टी टू मैच के अंदर एक हज़ार तीन रन बनाया हुआ है दोस्तों और आठ विकेट निकाले भी हैं। टी ट्वेंटी दो हज़ार उन्नीस बी उन्नीस इक्कीस बाईस उन्नीस मैच के अंदर पाँच सौ इक्कीस रन स्कोर करा है, दो विकेट निकाले हैं। और यहाँ पे रमजाल सिंहवाल जो है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए भी इंपॉर्टेंट रहेगा, ध्यान रखना दोस्तों, जो बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों से आपको पॉइंट्स देंगे। तो ये अगर आप ग्रैंड लीग के team क्रिएट करते हैं तो दोस्तों ज़रूर से ज़रूर एक से दो यहाँ पे team के अंदर इनको कैप्टन कैप्टनसी के लिए लेना। वली खान इनका सिलेक्शन बहुत ज़्यादा है, राइट हैंड बल्लेबाजी करेंगे, लेकिन ये नया प्लेयर है, कोई भी रिकॉर्ड नहीं है दोस्तों इनके नाम। ऑलराउंडर में अगर आप देखेंगे तो अमन खेलते हुए नजर आएंगे, छः मैच के अंदर 58 रन स्कोर कराए, चार विकेट निकाले हैं। टी टेन दो हज़ार बीस इक्कीस का रिकॉर्ड देखोगे अट्ठाईस मैच के अंदर दो सौ तिरसठ रन स्कोर कराए, सोलह विकेट निकाले हैं। तो ये भी कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए अहमद बेस्ट रहने वाले हैं दोस्तों। बाकी मोहम्मद सफ़ी ग्यारह मैच के अंदर दो सौ एक रन दस विकेट निकाले, यानी कि बॉलिंग जो है ना दोस्तों ये कंफर्म करेंगे। राइट आर्म फास्टर बॉलर है तो इनको ज़रूर ट्राई करना है। नूर की बात किया है दोस्तों, यहाँ पे छः मैच के अंदर सत्तर रन पाँच विकेट निकाले हैं। टी ट्वेंटी दो हज़ार इक्कीस में अगर आप देखेंगे बीस दो हज़ार बीस में थर्टी नाइन पाँच सौ इक्यावन रन बनाए, तेईस विकेट तेईस विकेट निकाले हैं। तो ये भी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं जो बॉलिंग कंफर्म करते हुए नजर आएंगे। अब रहा बॉलर्स में से, तो यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे इशाक साफ़ी खेलते हुए नजर आएंगे और ये जो है छः मैच के अंदर उन्नीस रन बना के दो विकेट निकाले हैं। टी टेन दो हज़ार बीस का रिकॉर्ड है। टी टेन दो हज़ार बीस इक्कीस का रिकॉर्ड देखोगे छब्बीस मैच के अंदर पैंतालीस रन नौ विकेट निकाले। ये team के मेन गेंदबाजी करेंगे, दो ओवर कंफर्म करने वाले हैं। तो एज ए बॉलर इनको भी जरूर ट्राई करना है आपको दोस्तों। बाकी रेवर की बात करेंगे, चार मैच के अंदर सोलह रन दो विकेट। टी टेन दो हज़ार बीस इक्कीस का रिकॉर्ड देखोगे पच्चीस मैच के अंदर उन्नीस रन सत्रह विकेट निकाले हैं। टी ट्वेंटी यहाँ पे टी ट्वेंटी दो हज़ार बाईस में पाँच मैच के अंदर एक विकेट निकाले हैं। तो ये भी राइट आर्म फास्टर बॉलर है, इनको भी ज़रूर से ज़रूर ट्राई करना है आपको, जो गेंदबाजी कंफर्म करते हुए नजर आएंगे और देख सकते हैं एक्सपीरियंस भी है। बाकी साहिल जडरन की बात करेंगे दोस्तों तो छः मैच के अंदर पैंतालीस रन दो विकेट निकाले हैं। टी टेन दो हज़ार बीस इक्कीस बाईस के अंदर देखोगे तो इक्यावन मैच के अंदर दो सौ चवालीस रन इकतीस विकेट। टी ट्वेंटी दो हज़ार इक्कीस बाईस में देखोगे चौदह मैच के अंदर तेईस रन सात विकेट निकाले। तो ये भी गेंदबाजी बहुत शानदार करते हैं, इनको भी ट्राई जरूर करना। तो ये डिटेल्स है दोस्तों दोनों ही टीमों का, ऑलमोस्ट सेम प्लेइंग इलेवन इस मैच के अंदर देखने को मिलेगा। अब यहाँ से आप क्या करना, आप यहाँ पे सारे प्लेयर्स को देखते हुए खुद से टीम क्रिएट करना, ठीक है। मैं हमेशा कहता हूँ कि टीम आपको पूरी कॉपी नहीं करना है। हाँ, आप आठ से नौ खिलाड़ी सेम रख सकते हैं, लेकिन एक दो खिलाड़ी खुद से चेंज ज़रूर करना। तो मैंने चलो आपकी हेल्प करने के लिए एक टीम क्रिएट करा है। तो शुरुआत करना है सबसे पहले यहाँ पे दोस्तों विकेट कीपर से। तो यहाँ पे दोस्तों मोहम्मद चीमा को ट्राई करेंगे, जो INV के टीम की तरफ से ये टीम के टॉप ऑर्डर पे आपको बल्लेबाजी करते हुए दिखेंगे। इनका रिकॉर्ड बहुत शानदार है और इनको ज़रूर ट्राई करना, मैंने पहले कहा था। बाकी क्या है कि DNA के टीम की तरफ से इन दोनों का भी रिकॉर्ड बहुत शानदार है, मैंने आपको बताया था। तो इन दोनों को आपको विकेट कीपर में लेके जाना है। अगर आप थोड़ा डिफरेंशियल पिक के तौर पर जाना चाहते हैं, थोड़ा अदर ऑप्शन चाहते हैं दोस्तों, तो ये आप दोनों बेस्ट रहेंगे। बैटिंग में देखोगे तीन बैट्समैन, जिसमें से एस मोहम्मद बेस्ट रहने वाले हैं, टीम के टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी करेंगे। आई हुसैन को मैं ट्राई करूंगा। आर सिंघवाल भी DNA के टीम की तरफ से बहुत शानदार ऑप्शन आपके लिए रहेगा, जो टीम के टॉप ऑर्डर पे बल्लेबाजी करने वाले हैं। सिलेक्शन कम है, लेकिन मैंने पहले कहा था कि ट्राई करेंगे। DNA के टीम की तरफ से इन दोनों का भी रिकॉर्ड मैंने आपको दिखाया, ये तो नया प्लेयर है, इनके बारे में मैंने आपको बताया है। अगर आप चाहें तो इनके साथ जा सकते हैं, लेकिन मैं इनको ट्राई करूंगा। सिलेक्शन बहुत कम है, लेकिन अगर इस मैच के अंदर खेलते हैं तो इंपॉर्टेंट रहेगा। ध्यान रखना, आर सिंह को मैंने बताया था कि पहले मैच के अंदर तो ये खिलाड़ी नहीं खेला है, लेकिन दूसरे मैच के अंदर ओपन करने के लिए आए थे दोस्तों, और इस वजह से इंपॉर्टेंट मैंने बताया था। लेकिन मैं इनको ड्रॉप कर रहा हूं क्योंकि ऑलरेडी जो है ना INV के मैंने सात इंपॉर्टेंट प्लेयर को ले रखा है, और यही कारण है कि मैं फ़िलहाल इनको ड्रॉप कर रहा हूं। तो अगर आप यहाँ पे थोड़ा चेंज करते हैं तो आर, आर सिंह के साथ जा सकते हैं। जीएल के लिए तो बहुत अच्छा चॉइस रहेगा। आई सिंह ये थोड़ा मिडिल पे बल्लेबाजी करते हुए नजर आएंगे। अब रहा ऑलराउंडर की बात, तो मैंने चार ऑलराउंडर को ले रखा है दोस्तों DNA के टीम की तरफ से। अगर आप देखेंगे तो मैंने एक ही खिलाड़ी को लिया हुआ है, तीन खिलाड़ी के जोशी, यहाँ पे दोस्तों शमशेर और डी जडरन को मैंने लेकर रखा है, जो यहाँ पे बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों करेंगे। तो ये तीन खिलाड़ी यहाँ पे INV और DNA के टीम की तरफ से एक खिलाड़ी, मैंने इन चारों को ट्राई करके रखा है, जो कि चारों के चारों हाई इंपॉर्टेंट हैं। अब रहा दोस्तों यहाँ पे जो अदर ऑप्शन रहेगा एम शाफी और इनको, ये दोनों जीएल के लिए एक अच्छा पिक रहेगा। बी खान इस मैच के अंदर हो सकता है कि नहीं खेलेंगे। बाकी रहा बॉलिंग की बात, तो मैंने तीन बॉलर्स को ले रखा है कि हमारी टीम के कंफर्म दो ओवर गेंदबाजी करेंगे। एक आने भी टीम के मेन गेंदबाज है दोस्तों, एज रन कंप्लीट दो ओवर गेंदबाजी करने के लिए आएंगे। रिकॉर्ड भी बहुत शानदार है। आई साफी का रिकॉर्ड दिखाया है, आई डीलर का रिकॉर्ड दिखाया है, अगर आप चाहें तो इनके साथ भी जा सकते हैं।
अब रहा कैप्टनसी की बात, तो दोस्तों कैप्टनसी के लिए आई हुसैन बेस्ट रहेंगे, वाइस कैप्टनसी के लिए जेड रन को ट्राई कर सकते हैं, ये दोस्तों बेस्ट रहने वाले हैं आपके लिए। बाकी ये जो मैंने यहाँ पे टीम क्रिएट करा है, सारे प्लेयर्स को देख, सारे रिकॉर्ड देखते हुए लिया है, ठीक है। अगर आप चाहें तो खुद का भी टीम क्रिएट कर सकते हो इस मैच के अंदर और अच्छा से अच्छा टीम बना सकते हो। तो I hope stats आपको पसंद आए होंगे, वीडियो से आपको हेल्प मिला होगा। तो वीडियो को दोस्तों लाइक और चैनल को एक बार सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। Thanks for watching.